नमस्कार, हमारे चानल हिंदू रिच्वल्स में आपका स्वागत है जिससे दिरुवासा का ध्यान भंग हो गया था वह कुध हो उठे और उन्होंने पुंजी कस्तला को शापते दिया तू स्व्यक्षा रूत धारन कर तीनों लोकों में गतिमान हो जा शाप सुनकर अपसरा ने महर्शी से अनुने भी ने किया तब उन्होंने परिहार किया तू शिल्वती थी जब वह वय प्राप्त हुई तब वीरज ने उसका विवाह प्रभास स्तिर्थ के निकट सुमेरू परवत शिंकला के सुरम में शिखर पर नीवास करने वाले नरोम श्रिष्ट वानर जाती के सम्मुनत कामरूप इक्षाधारी बलबुध्धी संपन वानर र भारदवाज सहीत अनेक रिशी गणाएं और धर्मकर्म में सनलगन हो गएं सहस्रा एक वजरिपात हुआ शंक शवल नामक मत गज ने वहां आकर उत्पात मजा दिया और रिष्टियों पर प्रहार करने लगा वानर श्रिष्ट केसरी की द्रिष्टी परवत शिखर से नीच भेज दिया महारशी ने प्रसंद होकर केसरी से वर मांगने को कहा उन्हें तब तक कोई संतान नहीं थी अताहुन्होंने महारशी से कहा महात्मा यदि आप मुझे पर प्रसंद है तो कृपिया मुझे एक्षा रूप धारन करने वाला पवन के समान पराकरमी रुद्ध समा अंजना सायम बेला में परवत शिखर पर विचरण कर रही थी सुन्दर वस्त्र और आभुशन से सुसाजित वह अस्ता चलगामी सूरी का दर्शन कर अनंदित हो रही थी कि अचानक वायू का वेग उनके समीप तीवरे हो गया जिससे उनका वस्त्र उड़ने लगा जबकि तीवरे स्वर में बोल उठी कौन दुष्ट मेरा अपमान करने का दुष्टा हस कर रहा है देवी कुपित न हो मैं पवन देव हो कृपिया मुझे शाप न दे देवी देव केसरी ने मेरे समान पराक्रमी पुत्र की महर्शी भारद्वास से याचना की थी और महर्शी ने उन्हें याचित प्रदान भी किया उन्ही महर्शी के वचन को सत्य करने है तू मैं आपका शरीर इसपर्श करने है तू वीवश हुआ मेरे अंश इसपर्श से आपको मेरे समान पराकरमी पुत्र की प्राप्ती होगी महश्वा रूद्र ही मेरे इसपर्श द्वारा स्वयम आप में प्रविष्ट हुए हैं और वह ही आपको पुत्र रूप में प्राप्थ होंगे इसे सुनकर देवी अंजना का कोद शांथ हुआ समय बीतता गया और वह आउसर आ गया जब मंगलवार चैत्र शुकलिप नीमा को एकादस रूद्र हनुमान के रूप में उनके पूत् श्यमश्री विष्णुकी राम रूप में सहायता की इसी प्रगार के अपडेट्स लेते रहने के लिए हमारे चैनल हिंदू रिचूल्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को क्लीक करना ना भूले धन्यवाद